Hi guys, welcome to this my channel Desi Ayurveda में स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन की घंटी दबा, लाइक शेयर कर दें। साथियों, आपके लाइक करने से कोई पैसा नहीं कटता है, लेकिन मेरा मोटिवेशन बढ़ता है, मुझे खुशी मिलती है और आपके लिए अच्छी औषधियों को खोज कर उनका वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, ताकि ज़रूरतमंदों को ज़रूरत पर काम आए और वह इसका लाभ उठा सके। दोस्तों, हम आपके लिए आज लाए हैं मोथा का पौधा। इसे सभी लोग जानते व पहचानते हैं, लेकिन औषधीय प्रयोग कुछ ही लोग जानते होंगे। मोथा इस देश के सभी प्रांतों में बहुलता से होता है। इसके पत्ते लंबे लंबे छोट होते हैं। इसके डंठी लंबे पतले ऊंची त्रिकोणाकार पत्तों के बीच से निकलती रहती है। डंठी के अग्रभाग पर पुष्प वाहक शाखाएं निकलती हैं। पुष्प व्यूह भाग तीन पत्र सदृश पुष्पों से घिरा रहता है। इसके नीचे जमीन में एक कंद काले रंग के भीतर काली युक्त सफेद होते हैं। इनमें से सुगंध आती है। मोथा की और भी जातियां होती हैं, लेकिन सबके गुण समान हैं। इसके काले काले कंद का चिकित्सा में उपयोग किया जाता है। गुण आयुर्वेद के मत से मोथा ग्राही, दीपक, पाचक, स्वेदजनक, मूत्रजनक, स्तन्य वर्धक, अति व्यंजनक, किंचित गर्भाशय सॉरी गर्भाशयों उत्तेजक, केशवर्धक, वर्णरोपक एवं कृमिघ्न है। इसमें एक सुगंधित उष्ण सॉरी उड़नशील सील तेल, बासा, सकरागोद, कार्बोहाइड्रेट, एल एल्यूमिन सदृश पदार्थ, तंत्र तथा राख एवं अत्यल्प मात्रा में सारभ आदि पाए जाते हैं। कुपचन बामन, अतिसार, आमाशय तथा अनत्र के विकारों में इसका बहुत प्रयोग किया जाता है। आमातिसार में ताजे कंद को अदरक के साथ पीर कर, पीस कर मधु मिलाकर खिलाते हैं। इसमें बीस मोथे के कंदों को ती, तीन गुने दूध तथा पानी से उबालकर दूध शेष बचने पर छानकर पिलाते हैं। सभी प्रकार के अतिसार में इसके क्वाथ में ठंडा होने पर मधु मिलाकर पिलाने से लाभ होता है। स्वेद जनक मूत्र जनक एवं उत्तेजक होने से यह ज्वर ज्वरांतिसार एवं पित्त ज्वर में भी उपयोगी है। विसूची का हैजा तथा मादा में तिसा शांति के लिए इसके कंद का क्वाथ बनाकर शीतल क्वाथ को पिलाएं। घाव अच्छी वर्ण में इनके कंद को घृत में भून कर पीस करके तीन चार दिन में लाभ होता है। आँखों के फूली एवं लालिमा में बकरी के मूत्र में इसके कंद को पीस कर आंजन की तरह लगाएं। इसकी ताजी जड़ को गौघृत में मिलाकर वर्ण पर फोड़े फुंसी पर लगाते हैं। इसको जल में पीसकर दूध की वृद्धि के लिए स्त्रियों के स्तन पर लेप करते हैं। इसकी मात्रा तीन से छः ग्राम है। नमस्कार, Desi Ayurved.